क्या आपको भी कंफ्यूजन रहता है कि Commission क्या है, Discount क्या है, Brokerage क्या है, उनके बीच में क्या डिफरेंस है और उसको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है? तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एग्जैक्टली Commission क्या होता है, Discount क्या होता है, Brokerage क्या होता है, के बीच में डिफरेंस क्या होता है और उनको किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आइए सबसे पहले अपन समझते हैं कि Commission क्या होता है। तो Commission का मतलब होता है कि ये वन एंड प्रोसेस है in which agent receives from owner to increase his sale. देखिए, कोई व्यक्ति होता है जो ये कहता है अपने ओनर को, मालिक को कि ठीक है मैं आपका सामान जो है वो इतना बिकवा दूंगा, लेकिन जितना भी बिकेगा उसमें से मुझे कुछ पैसा चाहिए, कुछ परसेंटेज चाहिए। तो वो जो पैसा है, वो जो परसेंटेज है, वो परसेंटेज कहलाता है हमारा Commission कहलाता है। यानी कि इसमें एक ओनर होता है, एक एजेंट होता है, उन्हीं के बीच में इंटरेक्शन होता है, कोई थर्ड आदमी नहीं होता है। और यदि कोई ओनर ये कह रहा है कि साहब मेरा इतना माल आप बिकवा दीजिए और इतना परसेंट ले लेना, या अगर मुझे कोई माल खरीदना है तो आप इतना मुझे सस्ते में दिलवा दीजिए, इतना परसेंट आप ले लेना, तो उनके बीच में जो पैसा ओनर द्वारा अपने एजेंट को या व्यक्ति को दिया जाता है, जो सेलर जो उसके सेल इंक्रीज करने के लिए काम करता है, वो कहलाता है हमारा Commission. ठीक है, तो ये Commission में सिर्फ दो ही होते हैं, एक ओनर होता है, एक एजेंट होता है। अब कौन-कौन से Commission हो सकते हैं, जैसे अगर किसी ने कहा कि साहब आप मेरा माल बिकवा दीजिए तो Commission एजेंट हो गया। आपने इंश्योरेंस एजेंट देखा होगा, एलआईसी में देखा होगा, जिसमें कि कोई एलआईसी कंपनी होती है वो अपने एजेंट को कुछ पैसा दे देती है कि इतना अगर आप इतने की आप किसी से पॉलिसी कराएंगे तब कस्टमर लेंगे और मेरा आप इंक्रीज़ करेंगे तो जो भी उसकी प्रीमियम आएगी उसका इतना पैसा आप ले लीजिएगा, तो वो कहलाता है हमारा इंश्योरेंस एजेंट। और ऐसी ट्रेवलिंग एजेंट भी हो सकते हैं। तो ट्रेवलिंग एजेंट क्या होते हैं, जैसे कि अब किसी ने बोला कि साहब मेरा ये टूर निकलता है और इस टूर के लिए अगर आप इतने पाँच हज़ार रुपये किसी एक व्यक्ति से लेते हैं तो उसका आप एक परसेंट या दो परसेंट जो भी है वो आप अपने Commission के रूप में ले सकते हैं। तो इन सभी प्रोसेस में अपन ने देखा कि एक ओनर होता है और एक एजेंट होता है। एजेंट क्या करता है, ओनर की सेल बढ़ाने का काम करता है, अगर वो सेलिंग कर रहा है और उसका जो भी सेल होता है उसमें से कोई एक फिक्स परसेंटेज या फिक्स अमाउंट ले लेता है, वो हमारा कहलाता है Commission. अब आइए हम समझते हैं कि ये Brokerage क्या होता है। अब हमने देखा कि Commission क्या होता है। Commission जो मैंने अभी आपको बताया कि एक वन एंड प्रोसेस होता है, लेकिन जब हम Brokerage की बात करते हैं तो इसमें जो व्यक्ति होता है वो दोनों से ही पैसा लेता है, सेलर से भी पैसा लेता है परचेसर से भी पैसा लेता है। यानी कि ये टू एंड प्रोसेस होती है। जैसे किसी ने कहा कि साहब आप मेरा आ, मकान बिकवा दीजिए या कोई मेरे को किराए पे मकान दे दीजिए, तो ये क्या होता है, जब मकान बिकवाना है तो जो मकान बेच रहा है वो उससे भी पैसा लेगा और जो मकान खरीद रहा है उससे भी पैसा लेगा। इसी तरीके से अगर कोई किराए पे मकान दे रहा है तो जो किराए पे मकान दे रहा है उससे भी पैसा लेगा और जो मकान किराए पर ले रहा है उससे भी पैसा रहेगा। तो हमने ये देखा कि Commission तो क्या था, वन एंड प्रोसेस में था, जिसमें कि एक व्यक्ति जो सिर्फ अपने सेलर से ही पैसा लेता था, लेकिन जब हमने यहाँ पर Brokerage में आए तो यहाँ पर क्या था, वो व्यक्ति है जिसको कि हम एजेंट बोल रहे हैं, वो सेलर से भी पैसा ले रहा है और परचेसर से भी पैसा ले रहा है। तो ये डिफरेंस हुआ कि commission क्या होता है और Brokerage क्या होता है। तो commission जो होता है वन एंड प्रोसेस होती है और जो Brokerage होती है वो टू एंड प्रोसेस होती है। अब अपन समझ लेते हैं कि Discount क्या होता है। अभी तक हमने commission और Brokerage में ये देखा कि वो जो प्रोसेस है, चाहे वो सिंगल एंड प्रोसेस है चाहे टू एंड प्रोसेस है, इसी में भी आपका सेलर और परचेज डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होता, यानी कि उनके बीच में एक एजेंट होता है जो कि आपसे पैसा लेता है, चाहे commission हो चाहे Brokerage हो। लेकिन जब हम Discount की बात आते हैं तो इसमें जो एजेंट होता है, जो बीच का जो अभी हमने Brokerage और commission में एजेंट देखा, वो एजेंट इसमें नहीं होता है। इसमें क्या होता है, डायरेक्टली आपका सेलर होता है और परचेसर होता है, या जो कंज्यूमर भी हम कह सकते हैं। इसमें कोई एजेंट जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। तो इसमें क्या होता है, एक सेलर बोलता है कि अगर आप मेरा कोई सामान लेते हैं तो इतना परसेंट मैं आपको मार्केट प्राइस से कम पे दूंगा, तो छूट जो दी जाती है वो कहलाती है हमारी Discount. तो हमने यहीं पर यह लिखा है कि discount it is a one end process. One end process का मतलब होता है कि एक सिरे से शुरू होगी और दूसरे सिरे पे खत्म हो जाएगी, ऐसा दो तरफ नहीं होगी, कोई एजेंट जैसा कोई कॉन्सेप्ट इसमें नहीं होगा। इन विच अलाउंसेज और deduction is given from seller to purchaser at the market price. जो मार्केट प्राइस है उससे वो कम छूट, छूट दे देता है और उसी छूट को हम बोलते हैं Discount. अब Discount कितने टाइप के होते हैं? ट्रेड Discount होता है, जैसे उसने बोला कि साहब आप दस हज़ार से ज़्यादा का माल अगर मेरे से खरीद लोगे तो मैं उसका दो परसेंट दे दूंगा। या फिर ये कह सकता है कि कैश Discount, कि अगर आप मेरे को पैसा जल्दी दे दोगे तो इतनी छूट मैं आपको दे दूंगा। उसी तरीके से सक्सेसिव Discount होता है कि अगर आप मेरा पाँच परसेंट, आपको दस हज़ार तक का माल आप खरीद लोगे तो पाँच परसेंट छूट मिलेगी, उसके बाद अगर और खरीदते हो माल तो मैं दो परसेंट एक्स्ट्रा दे दूंगा, तो वो सक्सेसिव Discount होता है। इस तरीके से हमने देखा जो commission होता है वो वन एंड प्रोसेस होता है, जिसमें कि हम कोई सर्टेन commission देते हैं। जो Brokerage होता है वो टू एंड प्रोसेस होता है, जिसमें कि एक जो एजेंट होता है वो सेलर से भी जुड़ा रहता है और परचेसर से भी जुड़ा रहता है। तो commission और Brokerage में दोनों में एजेंट होता है। और इसमें हमने जो Discount में देखा, इसमें देखा कि वन एंड प्रोसेस तो होता है, लेकिन इसमें कोई एजेंट जैसा कॉन्सेप्ट नहीं होता है और सेलर डायरेक्टली परचेसर या कंज्यूमर जो भी कह लें उसकी स्थिति में उसको वो कुछ छूट देता है, कुछ बेनिफिट देता है मार्केट प्राइस के लेवल, लेवल पर, वो कहलाता है हमारा Discount. तो इस तरीके से हमने तीनों को अलग-अलग भी देख लिया और तीनों का हमने डिफरेंस देख लिया। आइए अब देखते हैं कि commission, Brokerage और Discount की जो प्रॉब्लम्स आती है उसको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है, कौन सा फॉर्मूला उसमें अप्लाई किया जाता है। अब ये देखते हैं कि जो commission है, Brokerage है या Discount है, उसको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। देखिए, चाहे commission हो, Brokerage हो या Discount हो, तीनों को एक ही फॉर्मूले से हम सॉल्व कर सकते हैं। यानी अगर आपको Commission अमाउंट निकालना है, Brokerage अमाउंट निकालना है, Discount अमाउंट निकालना है, तो तीनों के लिए आपको एक ही फॉर्मूले को यूज करना होता है। फॉर्मूला क्या है कि रेट ऑफ रिटर्न, यानी कि अगर Commission का केस है तो हम ये बोलेंगे कि Commission का अमाउंट कितना है और Commission का रेट कितना है, कितना परसेंटेज है, उसकी टोटल सेल कितनी है, और 100 निकाल लेंगे। यदि वो हमसे बोल रहा है कि Brokerage अमाउंट निकालना, तो Brokerage का रेट कितना है, उसका टोटल सेल कितना है और 100 है। तो अब मैंने जैसे बताया Brokerage टू एंड प्रोसेस होती है, तो ये एक सेलर की तरफ से हम निकाल सकते हैं और एक परचेसर की तरफ से निकाल सकते हैं, दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो वो Brokerage का अमाउंट हो जाएगा। और यदि सिर्फ सेलर के लिए बोल रहा है तो डायरेक्टली आप यहाँ पर Brokerage ऑफ अमाउंट जितना उसका Brokerage है वो लिख देंगे, उसका टोटल सेल लिखेंगे, 100 लिखेंगे। इसी तरीके से जो आपको Discount दिया जा रहा है तो वो कितना परसेंटेज Discount दिया जा रहा है, 5% है, 2% है, वो यहाँ लिख देंगे। उसमें कितने सेल किया है आपने और उसको डिवाइड कर देंगे 100 से, तो Commission निकल आएगा। यहाँ कहने का मतलब है कि यदि आप Commission निकाल रहे हैं, Brokerage निकाल रहे हैं, Discount निकाल रहे हैं, तो तीनों का फॉर्मूला आपका एक ही होगा। सिर्फ यहाँ पे आपको जो भी Commission केस में रेट ऑफ रिटर्न जो Commission होगा वो लिखना होगा, Brokerage के रेट में जो Brokerage का रेट है वो लिखना पड़ेगा, और Discount के रेट में जो Discount है वो लिखना पड़ेगा, और कितने की सेल हुई है डिवाइड बाय 100 करके आप उसका जो भी है Commission है, Brokerage है, वो Discount है, वो निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, जिसमें हमने बिल्कुल बारीकी से Commission, Brokerage और Discount के कॉन्सेप्ट को क्लियर किया, साथ ही उनके बीच में जो बिल्कुल बारीक से अंतर है तीनों के बीच में वो समझा, और साथ और डायरेक्टली हमने इसमें फॉर्मूला देखा। तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।